Hello everyone, welcome back to homeworkcorner. I hope you all are safe and healthy. आज हम करेंगे इंग्लिश ग्रामर की Worksheet जो कि क्लास फर्स्ट से है। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है चेंज द जेंडर। तो बुल का हमारा क्या आ जाएगा? काउ। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको सारे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Tiger, tigress, nice, nephew. Nephew होता है भतीजा और नाइस होती है भतीजी। Nephew. Boy, girl, cock, hen, dog, bitch. हमारा सेकंड क्वेश्चन है fill in the blanks with am, is और आर। सो आई के साथ हमेशा क्या आता है? Am. I am angry with Reema, मैं रीमा से नाराज हूं। इट के साथ क्या आता है? Is. It is a cold day. He, she, it. He, she, it के साथ हमेशा आता है is. And I, we, you, they के साथ हम यूज करते हैं आर और आई के साथ हमेशा आता है एम। सॉरी, यहाँ पे आई नहीं आएगा बिकॉज आई के साथ हमेशा यूज करते हैं एम और वी, यू, दे के साथ हमेशा आता है आर। इसके अलावा अगर हमारा सिंगुलर नाउन है तो आएगा हमारा इज और अगर प्लूरल नाउन है यानी कि क्वांटिटी में कोई चीज बहुत ज्यादा है तो उसके साथ यूज करेंगे हम are. We are very tired. She is ill, वह बीमार है। You are shorter than me, तुम मुझसे छोटे हो। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा write opposite meaning of given words. इनका हमें अपोजिट मीनिंग देना है। तो गो मतलब होता है जाना, तो आना किसका होगा? कम। अप का मतलब होता है ऊपर, तो नीचे क्या आ जाएगा? अप डाउन। स्लो मतलब धीरे, तो तेज का क्या मीनिंग होता है? फास्ट। सैड मतलब उदास, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? हैप्पी, खुश होना। सॉफ्ट मतलब मुलायम, तो यहां पे इसका अपोजिट हो जाएगा हार्ड। हॉट गर्म, कोल्ड ठंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द सिमिलर वर्ड। यहाँ पे मैंने सिमिलर वर्ड लिखे हैं जिनको हमें करना है मैच। तो बिग, बिग मतलब बड़ा होता है, तो यहाँ पे ह्यूज का मतलब भी होता है बड़ा। इजी यानी कि जो आसान हो, तो इसका ऑप्शन होगा हमारा डी सिंपल। लिटिल मतलब छोटा, और यहाँ पे स्मॉल का मतलब भी होता है छोटा। Chef, cook.
हैप्पी खुश होना और ग्लैड का मीनिंग भी होता है खुश। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find out the verb from the given picture. यहाँ पे सी लिखा है मैंने जो छूट गया था जल्दी में। And write them in given space, और नीचे जो स्पेस दिया हुआ है उसमें हमें लिखना है। Sorry for the drawing part क्योंकि इतना अच्छा नहीं बनाया है। सो, यहाँ पे कौन कौन सी हमारी वर्ब्स है वो हमें लिखना है। तो मेक, मेक क्या है हमारी वर्ब है। ओल, ओल हमारी कोई वर्ब नहीं है। उसके बाद प्ले, खेलना हमारी वर्ब है। राइड, राइड भी हमारी वर्ब है। वर्ब क्या होते हैं? एक्शन वर्ड, जो कि हमें एक्शन बताते कि कौन सा काम हुआ है, कौन सा काम मतलब एक्शन, कौन सा काम चल रहा है। पुल, जैसे कौन सा एक्शन हो रहा है, पुल। हेल्प, गुड और टुडे कोई भी वर्ब नहीं है। इसके बाद है गो, गो हमारी वर्ब है। ईट, खाना। हु और मैनी कोई वर्ब नहीं है। तो make, play, ride, pull, help, go, eat, ये क्या है हमारी वर्ब है। ये हमें किसके बारे में बताती है? एक्शन के बारे में बताती है कि कौन सा काम हो रहा है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.